और देखिए, सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं sadaiv atal समाधि स्थल से। आज पूर्व प्रधानमंत्री और Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee की छियानबेवीं जयंती है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त समाधि स्थल पर पहुंच चुके हैं श्रद्धांजलि देने के लिए।
अपनाने की उनका लक्ष्य भी तो आकाश की ऊंचाई था। वे कहते थे,
आज अटल जयंती के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करीब छह राज्यों के नौ करोड़ किसानों से सीधा संवाद भी करने जा रहे हैं और सुबह सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं sadaiv atal स्मारक स्थल,
माननीय प्रधानमंत्री
उन्होंने हिंदी को विश्व पटल पर स्थापित किया,
जो कि atal bihari vajpayee का समाधि स्थल है। आज देश atal bihari vajpayee की छियानबेवीं जयंती मना रहा है।
ऊंचाई दी।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह उनकी अगवानी के लिए पहले से ही मौजूद।
मंत्री नरेंद्र मोदी जी का आगमन समाधि स्थल sadaiv atal पर।
हिंदी को विश्व पटल पर स्थापित किया।
उनकी अगवानी कर रहे हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी और गृह मंत्री अमित शाह। प्रधानमंत्री ने कई अवसरों पर कहा है कि अटल जी उनके आदर्श थे। उन्होंने उनसे बहुत कुछ सीखा, जाना, समझा और उन्हीं के पदचिन्हों पर चलते हुए वो अटल जी के सपनों का भारत बनाना चाहते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना इस देश को न्यू इंडिया के रास्ते पर आगे ले जाकर हर व्यक्ति को विकास की मुख्य धारा से जोड़ने का है। अटल जी ने भी अपने कार्यकाल के दौरान जिस भारत की तस्वीर अपने मन में बनाई थी, उसमें रंग भरने का कार्य कर रहे हैं देश के मौजूदा प्रधानमंत्री। आज का दिन सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। सुहृदय, आदर्श नेता, अजात शत्रु, दूरदर्शी, संवेदनशील कवि, पत्रकार अटल जी के व्यक्तित्व के इतने सारे विविध आयाम हैं कि हर व्यक्ति उनके अलग-अलग आयामों से प्रभावित होता है और उससे प्रेरित होकर इस देश को आगे ले जाने में अपना योगदान देने का प्रयास करता है। भावी भारत को दुनिया के अग्रणी देशों में ले जाने की पहल की थी।
तो sadaiv atal स्मारक स्थल पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अब से थोड़ी देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने atal bihari vajpayee को उनकी जयंती पर याद किया और थोड़ी देर पहले ही उन्होंने ट्वीट किया कि अपने दूरदर्शी नेतृत्व में अटल जी ने देश को विकास की अभूतपूर्व ऊंचाइयों पर पहुंचाया।
जिन योजनाओं को अटल जी ने शुरू किया था,
एक सशक्त और समृद्ध भारत के निर्माण के लिए उनके प्रयासों को सदैव स्मरण किया जाएगा।
दुनिया के अग्रणी देशों में ले जाने की पहल की थी,
इन अल्फाजों में याद किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने atal bihari vajpayee के व्यक्तित्व को।
और अब sadaiv atal समाधि स्थल पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
एक नई राह
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह के साथ इस वक्त उनकी मंत्रणा चल रही है। बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं तीनों नेता।
अटल जी की रचनाएं और उन रचनाओं के माध्यम से यहाँ आने वाले तमाम लोग उनके अलग-अलग व्यक्तित्व के पहलुओं से रूबरू होते हैं।
और आज का दिन अपने आप में इसलिए खास भी क्योंकि अटल जयंती के मौके पर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करीब छह राज्यों के नौ करोड़ किसानों के साथ सीधा संवाद करने जा रहे हैं और इसके लिए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जबरदस्त तैयारियां की गई हैं। अलग-अलग शहरों में, अलग-अलग गांवों में
वाजपेयी जी की सबसे बड़ी उपलब्धियों में उनकी महत्वाकांक्षी सड़क परियोजना,
केंद्र सरकार के मंत्री पहुंचेंगे और किसानों के साथ चौपाल लगाएंगे। नए केंद्रीय कृषि कानूनों को लेकर जो जबरदस्त विरोध चल रहा है उसको लेकर तस्वीर साफ करने की कोशिश की जाएगी और किसानों को समझाने की कोशिश ये की जाएगी कि नए कृषि कानून जो लाए गए हैं वो किसानों के हित के लिए ही हैं और इसके लिए बड़ी तैयारी आज भारतीय जनता पार्टी ने अटल जयंती के मौके पर की है।
और प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना को रखा जाता है। की कविताओं के माध्यम से देश की वर्तमान स्थिति भविष्य के लिए
छह राज्यों के नौ करोड़ किसानों से सीधा संवाद होगा और साथ ही साथ किसान सम्मान निधि योजना की जो अगली किस्त है वो भी आज ही किसानों को जारी की जाएगी।
जाता है कि आम लोगों के दिलों में
कुल 18,000 करोड़ रुपए किसानों को डायरेक्ट अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे और इस दौरान देश के अलग-अलग हिस्सों में केंद्रीय मंत्री किसानों के बीच रहेंगे।
उनके विचार, उनकी सोच, देश के प्रति समर्पण की भावना
जैसे अमित शाह गृह मंत्री जो आपको नजर आ रहे हैं इन तस्वीरों में, वो आज दिन में महरौली में रहेंगे, राजनाथ सिंह द्वारका में रहेंगे, निर्मला सीतारमन रंजीत नगर में रहेंगी, जबकि इसी तरह से केंद्र सरकार के अलग-अलग मंत्री जो हैं वो अलग-अलग इलाकों में किसानों के साथ मौजूद होंगे, चौपाल लगाएंगे और नए केंद्रीय कृषि कानूनों के बारे में उन्हें समझाने की कोशिश की जाएगी।
हर राजनीतिज्ञ को प्रेरित करती है। देश के विकास में, देश की प्रगति में वो अपना शांति शांतिमय वातावरण कायम करने के मामले में लगातार
तो अटल जयंती के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी sadaiv atal समाधि स्थल पहुंचे हैं atal bihari vajpayee को नमन करने के लिए। और इसके अलावा pm modi आज संसद भवन में भी इसके बाद atal bihari vajpayee को श्रद्धांजलि देंगे और उनको लेकर एक किताब का विमोचन भी करेंगे।
कई ऐसे अवसर भी आए देश की संप्रभुता और एकता पर किसी ने आंखें उसका भी उन्होंने करारा जवाब दिया। अटल जी की सरकार के दौरान हुए करगिल युद्ध में भारत ने विजय हासिल की और दुनिया को यह संदेश दिया कि भारत झुकने वालों में से नहीं है।
तो नए भारत के निर्माण में atal bihari vajpayee की सरकार का जो योगदान रहा इस वक्त उसे याद किया जा रहा है। भारी संख्या में लोग भी वहां पर मौजूद हैं और केंद्र सरकार के तमाम मंत्री, भारतीय जनता पार्टी के तमाम सांसद अटल बिहारी वाजपेयी की छियानवेवीं जयंती मनाने के लिए इस वक्त उनके समाधि स्थल पर मौजूद हैं।
आज सोच शिक्षा के महत्व को
और तीन घंटे 20 मिनट 28 सेकंड ही बाकी रह गए हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज किसानों के साथ बड़ा महत्वपूर्ण संवाद जो है उसकी शुरुआत भी होनी है।
लेकिन वो अटल जी ही थे।
इसलिए इस वक्त जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर पहुंचे तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह के साथ उन्होंने बातचीत की। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह, ये दो वो मंत्री हैं जो कि किसान संगठनों के साथ लगातार बातचीत में भी शामिल रहे।
प्रयासों को आगे बार देश के नए
और कुछ अहम मुद्दों पर प्रधानमंत्री की इन दोनों ही नेताओं के साथ बातचीत हुई है। इसके अलावा श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद समाधि स्थल से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रवाना होंगे पार्लियामेंट के लिए, संसद के लिए, और अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने और पुस्तक का विमोचन करने का जो प्रोग्राम है पार्लियामेंट में वो है सुबह साढ़े दस बजे का।
समाधि देश के सबके आदर्श अटल बिहारी वाजपेयी को पुष्पांजलि अर्पित करने इस समय sadaiv atal जो उनकी समाधि है, माननीय राष्ट्रपति प्रधानमंत्री मौजूद। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन भी इस अवसर पर यहाँ मौजूद हैं।
और ये देखिए, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी इस वक्त पहुंच चुके हैं समाधि स्थल पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह ने उनकी अगवानी की, जो कि वहां पहले से ही मौजूद थे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन भी हमें तस्वीरों में नजर आ रही हैं। और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से खास तौर पर अटल जी को याद करने के लिए आज एक वीडियो जारी किया गया है, जिसका नाम रखा गया है अजर अमर अटल। और उसमें यह कहा गया है कि करोड़ों bjp कार्यकर्ताओं के दिलों में दिए की लौ की तरह हमेशा हमेशा प्रज्वलित रहेंगे atal bihari vajpayee जी, और उनकी जयंती पर कोटि कोटि नमन।
अटल जी पहली बार निन्यानवे तक बार देश के अंत में यानी पहली बार साल उन्नीस सौ निन्यानवे में वो प्रधानमंत्री बने।
ये तस्वीरें सीधे sadaiv atal समाधि स्थल से आप देख रहे हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पहुंचे हैं
माननीय राष्ट्रपति इस समय उन्हें पुष्पांजलि अर्पित करते हुए।
अटल जी की समाधि पर पुष्प अर्पण करने के लिए।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अटल जी को श्रद्धांजलि दी है उनके समाधि स्थल sadaiv atal पहुंचकर। और थोड़ी देर पहले गृह मंत्री अमित शाह ने भी एक ट्वीट के जरिए पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को अपनी श्रद्धांजलि दी और उन्होंने लिखा था कि वाजपेयी जी की जयंती पर उन्हें नमन, अटल जी की कर्तव्य निष्ठा और राष्ट्र सेवा हमारे लिए सदैव प्रेरणा का केंद्र रहेगी।
वो हर किसी के गुरु
और अब ये देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के बाद पुष्प अर्पण कर रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि पर।
माननीय प्रधानमंत्री
आज छियानवेवीं जयंती है, 25 दिसंबर जो कि अटल जी का बर्थडे है। छियानवेवीं जयंती आज उनकी देश मना रहा है। और साथ ही साथ Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee की सरकार के दौरान जो न्यू इंडिया के सपने को साकार करने के लिए कदम उठाए गए, उनका स्मरण भी किया गया, उनको याद किया गया।
अटल जी की अंतिम पूरे देश ने देखा था कि प्रधानमंत्री कितने भावुक हो गए थे और उन्होंने कहा भी था कि उन्होंने अपना गुरु और एक पिता तुल्य अभिभावक खो दिया है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।